अगर हमारी सरकार बनती है तो हमारी ये प्राइवर्टी रहेगी कि पूर्वी राज्य और उत्तर पूर्व के अंदर हम विकास को पहुचाने का प्रयास करेंगे स्री नरेंद्र मोधी ने सपट लेने के तुरंत ही बाद ही एक्ट इस्ट पॉलिसी को एक्टिव करकर नॉर्थिश्ट के अंदर विकास को पहुचाने की सुरुवाग की मुरार जी देशाई के बाद North East Council की मिटिंग सिलोंग के अंदर करने वाले पहले प्रधान मंतरी स्री नरेंद्र मोदी थे हर पंद्रा दिन में केंद्र सरकार के एक मंतरी किसन किसी राज्य के अंदर अपना दोरा विकास कारेक्रमों के तहट कर रहे थे पैसा तो हर बार आबंटी तोता था मोदी जी के नित्रुत्व और सफल नित्यों के कारण पैसा विकास में परिवर्तित होने लगा और वहाँ पर विकास पहुचा मैं मानता हूँ कि प्रधान मंत्री जी की नितियों की ही जीत है और उस पर आज नौर्थ इस्ट की ये तिनों राज्यों ने बड़ी महौर लगाई है। आज NDA की 43 सिट हुई है भारतिय जनता पार्टी की पूर्ण बहुमत की सरकार हुई है और हम लगबग लगबग 50 प्रतिसत के वाट को क्रॉस कर चुके हैं। बड़े डट कर कॉम्मिनिस्ट हिंसा का सामना किया और कई कारेकरता हमारे सहीद भी हुए। मगर हर बूत को उन्होंने बुनकर आज ये बहुत बड़ा परिवर्तन किया है। वहां अमारी पार्टी ने नारा दिया था। चलो पल्टाई त्रिपूरा की जनता ने परिवर्तन कर दिया है। त्रिपूरा की जनता ने आज वहां भारती जनता पार्टी को पूर्ण बहुमत दिया है। मैं एक बात यहां सपष्ट करना उचीत मानता हूँ, भले भारतिय जनता पार्टी का पूर्ण बहुमत हो, हमारी परंपरा के अनुसार हम साथी दल को सरकार में साथ में लेकर आगे बढ़ेंगे, उनके भी मंत्री हमारी सरकार में हिस्सेदार होंगे. नागा लेंड के अंदर भी भारतिय जनता पार्टी को 2013 के चुनाव में 1.8 प्रतिसत वॉट मिला था और 1 सीट मिली थी. आज उसकी जगे भारतिय जनता पार्टी को 10 सीटे मिली हैं और 12.1 प्रतिसत वॉट सिर्फ 15 सीटों पर मिला है. अब तक मिल चुका है, अभी काउंटिंग कुछ सिटों पर चालू है. मिगालाई के अंदर भी भारतिय जनता पार्टी और NDA हमारे साथी जनता पार्टी को बहुत बड़ी सफलता मिली है और वहाँ पर भी परिवर्तन का जनादेश हमें दिखाया है. दिखाई पड़ता ह हैं. मिगाले के अंदर हमारे साथी दलों ने काफी अच्छा परफॉम किया है, भारतिय जनता पार्टी ने भी अच्छा परफॉम किया है और कॉंग्रेस को वहाँ पर भाहुमत नहीं मिला है. मैं मानता हूं ये तीनों राज्यों के चुनाओ नतिजे आने वाले करना टक और 2019 के चुनाओं के परिणाम के ध्योतक है, उसके परिचायक है. एक जमाना था, जब माना जाता था कि भारतिय जनता पार्टी हिंदी बेल्ट की पार्टी है, मगर आज महराष्ट, गुजरात, ओरिसा, त्रिपूरा, मनिपूर, बहुत सारे राज्यों के अंदर भारतिय जनता पार्टी ने अपने जीत दर्ज की है, और करनाटक के लिए हम बहुत बड़े विजय के लिए तैयारी के साथ करनाटक के चुनाओं के मैदान में जा रहे हैं, अज सबसे ज्यादा अगर आनंद है, तो हमारे बंगाल और किरल के कार्यकरताओं को आनंद है, क्योंकि वहाँ पर भी उन्होंने सालों तक वामदल की हिंसा की रादविती को जहला है, और हमारे कई कार्यकरता वहाँ पर सहीद हुए हैं, मित्रो त्रिपूरा की जीत अपने आप में अित्यासिक जीत है, तीनों राज्यों में कॉंग्रेस को नकारा गया है, त्रिपूरा और ना देश की जनता मूदी जी के नेत्रुतों में भारतिय जनता पार्टी के साथ जा रही है, जहां तक लेप्ट पार्टी का सवाल है, ये सिद्ध हो चुका है, लेप्ट भारत के किसी भी इससे के लिए राइट नहीं है, लेप्ट को कोई पसंद नहीं करता है, ये तै हो चु का निसानी है बहुत सारे हिस्सों में हम पहले ही उपस्तिती दर्ज करा चुके थे और उत्तर पुर्व में जो हमरा विजय हुआ है इससे लगता है कि एक हम पर ताना विशेश कर आप सभी लोग मिडिया के लोग लगाते थे कि भारतिय जनता पार्टी अखिल भारतिय पार्टी नहीं है लद्दाक में भी हमारा सांसद है केरल में भी हमारा सांसद है कोहीमा में भी हमारा राज है और अब कच्छ में भी हमारा राज है भारतिय जनता पार्टी का एक सच्चा अखिल भारते स्वरूप दुनिया के सामने आया है मित्रो हमने मैं आज के दिन किसी परतंज कसना नहीं चाहता परन्तु मैं इतना जरूर कहना चाहता हूं कि मोदीजे के नेत्रूतों में जिस प्रकार से सरकार चली विशेशकर घरीब तबकों के लिए जिस प्रकार से काम किया पिछडे वर्ग दलीत और आदिवासियों के लिए काम किया इसका यह नतिजा है हमारी चीत आज यह सारे तिनों तिन राज्ये आदिवासी बहुल राज्ये हैं ट्राइबल बहुल राज्ये हैं और त्रिपूरा के अंदर 20 ट्राइबल सीटों में से 20 की 20 सीटे भारतिय जनता पार्टी कंबाइंड जीता है मैं मानता हूँ यह बहुत बहुत बड़े सुबसंकेत भारतिय जनता पार्टी और नौर्थिस्ट और देश के लिए है 20 की 20 रिजर्व सीटे भारतिय जनता पार्टी ने और अमारे साथी दर ने जीती है यह हमारे लिए बहुत बड़ा सुबसंकेत है आगे आने वाले चुनाव के लिए स्वाभाविक रूप से हमारी होसला इससे बढ़ता है करनाटक के अंदर हमारा पूरा करनाटक उनिट आत्मविस्वात से भरपूर था मगर ये तीनों राज्यों के विजयने मुझे लगता है उनका होसला बहुत बड़ा है करनाटक से बढाई के अभिनन्दन के फोन आते है और केरल और पस्षिम बंगल का आनन तो नरेंद्र मोडीजी के आने के बाद पूरे नौटि स्षेतर के अंदर सांती बनाने के लिए भार्तिय जनता पार्टी की नरेंद्र मोदी सरकार ने बहुत प्रयास किया था सफल प्रयास किया और एक प्रकार से जो महर लगी है भारतिय जनता पाटी पर नरेंद्र मोदी जी के सांती बनाने के प्रयास पर वो बताती है कि नौर्थीस्ट की जनता को विकास चाही है संगर से खुणी बदले की भावना की इराददीती से नौर्थीस्ट बहार आना चाहता है तो ये हमारे लिए बहुत बड़ी बात है और जिस प्रकार के परिणाम है क्यूंकि मेगाले में थोड़ा हंग टाइप का समली है अगर मेगाले को न भी गिने तो आज देश में भारतिय जनता पार्टी और NDA होकर 21 राज्यों में भारतिय जनता पार्टी और NDA की सरकार हुई है और देश के बहुत बड़े भूभाग पर और आबादी पर मोदी जी के नेत्रुतों में भारतिय जनता पार्टी ने सफलता प्राप करिये नरेंद्र मोदी जी के नेत्रुतों में जीस प्रकार से हम आगे बड़े हमारी सरकार आगे बड़ी विश्वा में जीस प्रकार से भारत ने अपने गवरों को सबसे बड़ा अगर कोई थर्मोमेटर होता है तो वो जनादेश होता है एक के बाद एक जनादेश मोदी जी के नित्रूत में भारतिय जनता पार्टी को मिल रहे हैं मैं आज पार्टी की और से जो हमारा नेत्रूतों कर रहे हैं यह हमारे नेता स्री नरेंद्र मोदी जी और देश भर के करोडों कारेकरताओं को नौर्थ इस्ट के अंदर भारतिय जनता पार्टी के भव्य विजय की रदय से बधाया देता हूं पांच पिडी से भारतिय जनता पार्टी का कारेकरता साय जिस विजय की राह देख रहा था वो विजय आज हमें प्राप्त हुई है और मोदी जी के नेत्रूतों में विजय की परंपरा बढ़करार रहेगी इतना भरोसा मैं सभी कारेकरताओं को दिला कर मेरी बात समाब करता हूं अब आप सवाल पूच सकते हैं देने देखिए मैंने कहाना कि सबसे बहला बड़ा कारण है कि नौर्थीष्ट के लिए पैसे आबंटित होते थे मगर विकास नहीं होता था जीस प्रकार से नौर्थीष्ट में विकास होने लगा तो त्रिपूरा की जनता को भी लगा कि हमें विकास यात्रा के साथ जूगना चाहिए और भारतिय